साबुन से भरा कैंटेनर बीच रोट पर पलटी हो गया है आपको बता दे कि हैदराबाद से हिंदुस्तान लीवर का साबुन से लोट कैंटेनर एक्सिडेंट हो गया है विमंडी के नदी नाके पर ये कैंटेनर पलट गया है यहां कैंटेनर हैदराबाद से माल लोड करके गुजरात से वापी जा रहा था आपको बता दे कि एक बार फिर से विमंडी महानगर बालिका की हद में एक्सिडेंट स्पोर्ट बन चुके नदी नाके पर एक लोड़ेट कैंटेनर डिवाइडर से टकराने के बाद पलटी हो गया गनिमत रही कि कैंटेनर की स्पीड कम थी वरना कई घरों को ये धराशाई करते हुए लोगों को घायल कर सकता था और इसमें जान भी जा सकती थी जैसे कि आप तस्वीर भी देख सकते हैं कि रोट किनारे कई आटो रिक्षा पार्क किये हुए हैं लेकिन कैंटेनर की स्पीड कम होने के कारण एक बड़ी दुरगटना टल गई है हलाकि जो ड्राइवर है उससे बताया जा रहा है मामूली रोप से चोट लगी है विमंडी शहर के प्रसासनिक अधिकारियों को देखना चाहिए कि आखिर इतने हाद से क्यों हो रहे हैं और इस पर संग्यान लेना चाहिए इससे पहले कि देर हो जाए और कोई बड़ी दुरगटना यहां ना हो जाए